हेलो दोस्तों, आज मैं aloo pyaz ki sukhi sabji बनाने जा रही हूँ। ये थोड़ा सा अलग सा है। देखिए, मैंने इसमें दो मीडियम आकार का, एक बड़े आकार का आलू लिया है और इसमें हमने आठ से नौ छोटे छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं। ये छोटे साइज़ के प्याज हमने इसलिए दोस्तों क्योंकि इसको हमें पतले लंबे आकार में नहीं काटना है। इसको जैसे चिली पनीर चिली पनीर बनाते समय प्याज के टुकड़े बड़े बड़े होते हैं और शिमला मिर्च बड़ा बड़ा होता है, उस तरह से इसको काट के बड़े बड़े फाँक बनाने हैं। ये देखिए, इसको काट करके ऐसे और हमने इनको अलग अलग खोल दिए हैं ऊपर से। और आलू का भी साइज़ देखिए, चौकोर करके छोटे छोटे ही काटे हैं। इस तरह से दोनों को काट लेना है हमको। और इसमें कोई भी मसाला नहीं बढ़ता है, बहुत ही नाम मात्र का मसाला है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देखिए, जितना आलू है उतना ही प्याज मैंने ले रखा है। प्याज का फ्लेवर इस आलू की सब्ज़ी में बहुत बढ़िया आता है। बच्चे बहुत ही प्रेम से और बहुत पसंद से खाएँगे इसको। इस तरह से प्याज और आलू को हम पहले काट लेंगे। काटने के बाद इसको हम अब बनाने की तैयारी करेंगे। ये गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें जो है सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा इसमें। दो बड़े चम्मच मैंने भर के तेल इसमें डाले हैं। तेल गरम हो जाएगा दोस्तों, तब तक इंतज़ार करेंगे। तेल थोड़ा धुआँ छोड़ देगा, उसके बाद इसमें हम तड़का मारेंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है अच्छे से। अब इसमें हम एक आधी टीस्पून जीरे का तड़का देंगे और इसमें आधी टीस्पून हींग डाला है और इसको एकदम धीमी आंच पर ही पकाना है। देखिए, आलू और प्याज को एक साथ हमने इसके अंदर तड़के में डाल दिया है और आंच बिल्कुल धीमी करके दोस्तों इसको अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसको हम ढक करके पाँच पाँच मिनट तक पकाएँगे। नमक इसमें अभी नहीं डालना है। पाँच मिनट बाद जब हम देखेंगे हमारा आलू कितना पक चुका है, उसके बाद इसमें आलू ऐड, इसमें नमक का डालेंगे। Aloo pyaz ki sabji दोस्तों पराठे के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये पाँच मिनट हो चुका है, अब हम इसको देखेंगे हमारा आलू और प्याज कितना पक, पका है। ये देखिए, इसमें कलर भी प्याज का चेंज हो चुका है, आलू भी चेंज हो चुका है, प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है।
और इसको धीमे आंच पे ही पकाना है, बीच में भी आंच को तेज़ नहीं करना है। अब इसमें हम दोस्तों देखिए स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और ये है चिली फ्लेक्स, इसमें और कोई मसाला नहीं डालना है, चिली फ्लेक्स ही केवल डालना है और नमक, बस। इसको डाल करके अच्छे से मिला देंगे और दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे फिर, ताकि हमारा बचा हुआ जो प्याज और आलू है अधपका वो पूरी तरह से पक जाए। मिला करके अब इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी सब्जी है दोस्तों ये, आप इसे ज़रूर बनाइएगा दोस्तों। चिली फ्लेक्स आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, बच्चों को तीखा लगे ना लगे इसलिए थोड़ा भी डाल सकते हैं। अगर आपको चटपटा पसंद है तो ज़्यादा मात्रा भी कर सकते हैं आप इसकी। ये देखिए हमारा आलू प्याज पक चुका है दोस्तों। अब इसको आखिरी में हमने ढक्कन हटा दिया है इस पर से और आखिरी में तेज़ आंच करके हम इसको भून लेंगे आधे मिनट के लिए। और हमारा ये aloo pyaz ki sabji बनके तैयार हो गई है दोस्तों।